सब्सक्राइब कीजिए MS Jadoun YouTube चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, क्या आपके मोबाइल में 4G की स्पीड आती है या 3G की स्पीड आती है और आपके मोबाइल में नेट बहुत स्लो चलता है? दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिससे आपके मोबाइल में 4G की स्पीड 5G की स्पीड में बदल जाएगा। दोस्तों, बहुत सिंपल सा काम है। अब आप अपने मोबाइल में 5G की स्पीड से Internet चला पाएंगे। तो इसके लिए क्या करना होता है, बस आपको वीडियो को एंड तक देखना है दोस्तों, और मैं आपको बता दूंगा कि आपको कुछ क्या करना है, किस तरीके से आपको सेटिंग करनी है जिससे आप अपने मोबाइल के अंदर 4G की स्पीड नहीं 5G की स्पीड में Internet चला पाएं। तो दोस्तों, उस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा और दोस्तों वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में आप Internet ट्रिक जरूर लिखिएगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको बता देता हूं कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल के अंदर 4G की स्पीड को 5G में बदल सकते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो आपको जाना होता है प्ले स्टोर पे। तो दोस्तों, हम प्ले स्टोर पर जाएंगे। दोस्तों, आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो भी कर सकते हैं। आप देखेंगे तो आपको यहाँ पर स्क्रीन पर आपको यूजर नेम दिख रहा होगा at the rate technical point seven. तो आप इंस्टाग्राम पर सर्च कीजिएगा और मुझे फॉलो कर लीजिएगा। वहां पर यदि आप कोई क्वेश्चन पूछेंगे मुझसे तो मैं उसका जवाब आपको दे दूंगा। तो दोस्तों, जैसे ही आप प्ले स्टोर पर जाएंगे तो यहाँ पर सर्च का ऑप्शन दिखेगा और यहाँ पर आप देख पढ़ सकते हैं net optimiser, optimise your internet speed, ये आपको सर्च करना है दोस्तों। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं। जैसे ही आप ये सर्च करेंगे तो जो सबसे फर्स्ट नंबर का ऐप है नेट ऑप्टिमाइजर, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप यहाँ देखेंगे तो मैंने इसको install किया हुआ है, मुझे install करने की जरूरत नहीं है, आप इसको install कर लीजिएगा। तो दोस्तों, अब इसके अंदर आपको सेटिंग करनी पड़ती है। क्या सेटिंग करनी है तो आप यहाँ पर ओपन का ऑप्शन दिखेगा तो ओपन कीजिएगा। जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। दोस्तों, यहाँ पर आपको ये एक बॉक्स दिखाई दे रहा होगा टर्म्स एंड कंडीशंस का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गेट स्टार्टेड पर क्लिक करना है। दोस्तों, अब यहाँ पर आपको इसको स्लाइड कर देना है, इसके अलावा आपको कुछ नहीं करना। जैसे ही स्लाइड कर दोगे तो यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड लिखा हुआ दिखाई देगा। यहाँ आप पढ़ सकते हैं गेट स्टार्टेड, तो यहाँ पर इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर इनेबल का ऑप्शन आपको मिलेगा, तो आप यहाँ पर इनेबल के ऑप्शन पर क्लिक कीजिएगा। तो हम यहाँ पर इनेबल के ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जैसे ही यहाँ पर क्लिक करेंगे दोस्तों, यहाँ पर आपको एक्टिवेट का ऑप्शन दिखेगा। यहाँ देख सकते हैं लिखा हुआ है एक्टिवेट, तो यहाँ पर आपको एक्टिवेट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, आप यहाँ पर देखेंगे आपको कोई भी पॉपअप नहीं दिख रहा होगा, आपको मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको ultra data saving mode enabled दिख रहा है, तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पर आपको एक्टिवेट पर क्लिक करना है। जैसे ही आप एक्टिवेट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर कनेक्टेड का आपको ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर ये कनेक्ट हो जाएगा थोड़ी देर में।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा हुआ है, यहाँ ऐड आता है दोस्तों छोटा सा, तो उसको आपको यहाँ पर हटा देना है। हम क्लोज कर देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये एक्टिवेट हो चुका है, कनेक्टेड हो चुका है। तो दोस्तों अब आपके मोबाइल के अंदर Internet ki speed काफ़ी अच्छी आएगी। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक की का ऑप्शन दिखेगा चाबी के जैसे, तो ये की का ऑप्शन आपको दिख चुका है, यानी कि ये एक्टिवेट हो चुका है, कनेक्टेड हो चुका है। तो दोस्तों अब आपके मोबाइल के अंदर आप कहीं भी होंगे तो 4G की नहीं, सीधे 5G की स्पीड आपके मोबाइल में चलेगी। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो शेयर जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।